मैं हूँ राम मुखेकर। आप सबको सुप्रभात, हैप्पी दिवाली। आज दिवाली के आप फटाकों की आवाज़ भी आज बाजू बाजू में सुन रहे हैं। अभी ये बहुत अच्छा सुबह है, पहला सुबह है जहाँ अभी पूरा आसमान खुला हुआ है, बारिश रुक गई है। अभी बारिश के बाद का ये पहला दिन है साफ़ सुथरा। और ये मैं मेरे बगीचे में खड़ा हूँ, जो मेरा एक बगीचा ना हो के एक लैब है, जहाँ पे मैं पूरे प्रयोगशाला है, जहाँ पे मैं एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ। तो अभी आप देख रहे हैं कि ये मेरा बगीचा है, जो पिछले बाहर में हमने उसको ट्वेंटी के जी यहाँ पे अनार लिया है। तो उसके बाद में Soil Charger टेक्नोलॉजी की मदद से मैं ऑर्गेनिक कार्बन के ऊपर हम लगातार यहाँ पे नए नए यहाँ पे एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ। तो उसमें से जो भी अच्छा निकले वो सब किसानों के लिए यहाँ पे दिखाता रहता हूँ। आप जब देख रहे हैं यहाँ पे, अभी ये मेरा जो बगीचा है, वैसे कि अगर मैं इसका अगर कंसल्टेंट होता तो मैं बोलता कि आप इसको पकड़ो मत, यहाँ ये कैंसिल कर दो, क्योंकि आप इसकी हालत देख सकते हैं कि सत्ताईस, छब्बीस, सत्ताईस तारीख को इसको इथेफोन दिया हुआ है, इसका पतझड़ किया है। उसके बाद में मैं गुजरात चला गया था, तो उसके बाद में तीन चार तारीख को उसका प्रूनिंग कर दिया। प्रूनिंग करने के बाद आप देख सकते हैं कि इसको बोर्डो भी नहीं मैं दे पाया हूँ, बोर्डो तक मैं लगा नहीं पाया हूँ। उसके बाद में ना मैं इसको कुछ फंगीसाइड्स आज तक दे दे सका हूँ। और आज तारीख है करीबन सेवनटीन्थ अक्टूबर 2007। तो मतलब आज पहला पानी तो मैं दे ही नहीं पाया हूँ, क्योंकि आप नीचे देख सकते हैं कि जो भी यहाँ पे खाद वगैरह देना है तो उसका काम अभी अभी कल ख़त्म हो गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई पानी वगैरह दिया नहीं है अभी तक। अभी पूरा काम नीचे का भी ख़त्म हुआ है। ये खाली फर्टिलाइज़र दिया है, उसे कृषि अमृत और गोबर खाद दिया हुआ है, तो अभी पानी दिया हुआ नहीं है। तो मतलब आज तक उसका कोई भी काम टाइम पे नहीं हो रहा है। तो फिर भी एक मेरे लिए चैलेंज है कि अभी आप देख सकते हैं कि इतना बारिश के बाद भी यहाँ पे पिछले साल हमने जो भी Soil Charger का इस्तेमाल किया है, उसकी वजह से आप इसको कुछ भी अभी तैयारियाँ किया नहीं जा चुका है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑल फंगस है, सर्कोस्पोरा है। आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि नए पत्तों भी पत्तों पे भी फंगस आ गया है। अभी पुराने पे तो था ही, तो नए पे भी आ गया है। ये आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। मैं आपको थोड़ा सा करीब से दिखाता हूँ। तो सर्कोस्पोरा है, अल्टरनेरिया है, यहाँ पे पत्तियाँ भी जल रही है फंगस की वजह से। तो मतलब फंगस भी है और बहुत सारा <clears throat> यहाँ पे सकिंग पेस्ट भी है, जिन्होंने आप देख सकते हैं कि पत्तियों को रस चूस लिया है।
तो यहाँ पे पत्तियों का जो आकार है वो टेढ़ा मेढ़ा हो गया है, मतलब यहाँ से इसके अंदर का जो जूस है पूरा निकल चुके हैं। अभी क्योंकि यहाँ पे मैंने कुछ पिछले पंद्रह बीस दिनों से जो भी बहुत सेंसिटिव टाइम होता है तो मैं कुछ भी फंगीसाइड या पेस्टिसाइड नहीं दे पाया हूँ बारिश की, लगातार बारिश की वजह से। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि नए बर्ड्स यहाँ पे निकल रहे हैं। तो कलियाँ बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे दिखाई दे रही है और कुछ जगह पे बहुत सारा यानी शूट्स भी निकल रहा है। अभी पूरे पौधे का हम देख सकते हैं, ये हेल्दी तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन उसके अंदर से फूल निकल रहा है। अभी ये खाली आपको शायद आप, मैं तो सबको सिखाता रहता हूँ कि आप स्टोरेज में काम करो, स्टोरेज में काम करो। अभी ये बर्ड्स कितना हार्ड है देखिए, इसको जब उसको पानी देना चाहिए था उस टाइम पे उसका रूट्स हमने तोड़ दिया था, क्योंकि कोई और चारा ही नहीं था। जब उसको पानी देना चाहिए था उस टाइम पे उसका स्प्राउटिंग हो रहा था, उस टाइम पे वो हमने हमने उसका पूरा जड़ काट लिया था क्योंकि खाद देना था। तो मतलब पूरा गलत चल रहा है। फिर भी देखते हैं कि इसके अंदर जो स्टोरेज था वो ताकत से वो प्लांट कैसे सर्वाइव होता है, क्योंकि पिछले जो साठ सत्तर दिनों से ना हमने इससे ज़मीन से कुछ दिया है ना ऊपर से कुछ दे पाए हैं। कंटिन्यूसली रेन चालू है तो कुछ कर नहीं सके हैं। अभी इसका कंडीशंस आपने देखा है कि कुछ बहुत ख़ास नहीं है, फिर भी यहाँ पे हम अभी आज शुरुआत कर रहे हैं। अब यहाँ से आज का इस, इसका ट्रीटमेंट शुरू हो जाएगा। तो इसको खाली हमने जब उसको कट किया था तो उस टाइम पे खाली Soil Charger का उसके मिट्टी के अंदर जो भी ज़मीन को हमने खोला था उसको यहाँ रूट जोन में Soil Charger का ड्रेंचिंग कर दिया था। बस उतना ही आ, काम आज तक कर पाए हैं, एक दो दिन पहले वो कर चुके हैं। तो अभी आज पानी शुरू करेंगे और उसके बाद में आज दवा भी देंगे, उसको पहला फंगीसाइड्स का स्प्रे आज करेंगे। तो आज तारीख मैंने आपको बताया कि आज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नेचुरल जो यहाँ पे जो सिस्टम है, जो प्रेडेटर्स है, जो यहाँ पे इसको खाते हैं सकिंग पेस्ट को, आप उसको यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं, बराबर है। तो मतलब ये है कि साफ़ है कि यहाँ पे हमने कोई भी फंगीसाइड्स या पेस्टिसाइड्स अभी लगाए नहीं है, ठीक है। तो देखते हैं, मैं वक्त और वक्त हर वक्त मैं आपको हर मौके पे मैं आपको इसका डिटेल्स देता रहूँगा। अभी प्लांट का हालत आपने पूरा देख लिया है, मैं थोड़ा बगीचा आपको ऑब्जर्व करवाता हूँ। ये अभी का हालत है, तो देखते हैं कि अगले कुछ दिनों में इसके क्या चेंजेस होता है। अभी ट्रीटमेंट हम चालू करेंगे, Soil Charger, फ्रूट चार्जर सब अभी ट्रीटमेंट को चालू कर देंगे। धन्यवाद।